छत्तीसगढ़ के समस्त युवाओं के लिए आज 2 सितंबर 2023 का दिन निश्चित ही बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहा है, क्योंकि आज के दिन कुछ महत्वपूर्ण घोषणाएं आदरणीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा किया गया। सबसे प्रमुख घोषणा, जैसा कि आप सबको पता है कि स्टाइपेंड नामक काला कानून से मुक्ति मिला यहाँ के जितने भी नए अभ्यर्थी है जो किसी भी सरकारी जॉब, किसी भी सरकारी फील्ड में नए ज्वाइन किए हैं। उसके बाद पीएससी की तैयारी करने वाले जितने भी अभ्यर्थी हैं, जितने भी स्टूडेंट्स हैं, उन लोगों के लिए भी बहुत ही बड़ा और बहुत ही बढ़िया डिसीजन लिया गया गवर्नमेंट के द्वारा। दोनों चीज़ों को एक एक करके और डिटेल में समझते हैं। देखिए, सबसे पहली चीज़ तो आप सबको पता चल गया होगा कि सत्तर अस्सी नब्बे परसेंट वाला जो चीज़ें चल रहा था अभी तक छत्तीसगढ़ में, उसको फाइनली ख़त्म किया गया है आज की इस मीटिंग में। और आदरणीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा घोषणा किया गया युवा मितान कार्यक्रम में कि स्टाइपेंड नामक ये जो चीज़ें चालू किया गया था कोरोना काल के कारण उसको ख़त्म किया जाता है, जितने भी कोरोना के बाद जो ज्वाइन करे हैं नए अभ्यर्थी उन सब के लिए। ये तो एक बहुत ही बड़ी घोषणा थी ही, जिनसे जितने भी नए अभ्यर्थी हैं उन लोगों के बहुत ही ज़्यादा फायदा होगा और उनके भविष्य के लिए बहुत ही अच्छा निर्णय लिया गया सरकार के द्वारा। इसके बाद एक और विशेष मांग किया गया था छत्तीसगढ़ के cgpsc की तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों के द्वारा। मांग यह था कि जो भी एग्जाम से उन लोग दिलाते हैं cgpsc का, वो क्या हो, वो फेयर हो और वो प्रत्यक्ष हो, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल की घोषणा के अनुपालन में सिविल सेवा की तैयारी कर रहे युवाओं के हित में एक बड़ा फैसला लिया गया है, जिसके तहत मंत्रिपरिषद द्वारा राज्य सेवा परीक्षा नियम 2008 में संशोधन का अनुमोदन किया गया। इसमें आयोग द्वारा राज्य सेवा परीक्षा संबंधी अंतिम चयन सूची जारी किए जाने के पश्चात प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा तथा अंतिम चयन परिणाम की अंक सूचियां अभ्यर्थियों के ऑनलाइन अकाउंट उपलब्ध कराई जाएगी। अभी तक होता ये था, अभ्यर्थी एग्जाम दिलाते थे, जो सेलेक्टेड होते थे सिर्फ उन्हीं लोगों का रोल नंबर दिखा दिया जाता था कि इतने लोग सेलेक्टेड हैं और इन लोग आगे के प्रोसेस के लिए पात्र हैं, है ना, जैसे इंटरव्यू या मेंस में जिन लोगों का नाम आना है। रिजल्ट वाली जो चीज़ें होती थी कि कितना नंबर आया, कौन से सब्जेक्ट में क्या, ये सारी चीज़ें ना अभ्यर्थियों को शो नहीं किया जाता था, जिनसे एक विशेष अनियमितता का भ्रम अक्सर लोगों में या अभ्यर्थियों में बना रहता था। तो ये नहीं होगा। अब से जो भी एग्जाम्स होंगे पीएससी का, उसके ऑनलाइन रिजल्ट्स प्रॉपरली शो करे जाएंगे अभ्यर्थियों का, जो भी उनके ऑनलाइन अकाउंट बनेंगे, है ना, जो भी उनके ऑनलाइन अकाउंट बने रहेंगे अभ्यर्थियों के, उसमें प्रॉपर उनके रिजल्ट शो किया जाएगा कि किस सब्जेक्ट में कितने नंबर उसके आए हैं। इसके बाद राज्य सेवा परीक्षा के परिणाम के साथ ही परीक्षा के विज्ञापित वर्ग एवं वर्ग वर्ग कट ऑफ रैंक भी जारी किया जाएगा। कट ऑफ रैंक भी बताया जाएगा कि कितने कितने नंबर कट ऑफ गया है या वर्ग वर्ग कितने नंबर तक का सिलेक्शन अगले चरण के लिए हुआ है या फाइनल चरण के लिए हुआ है, फाइनल सिलेक्शन में। तो ये कट ऑफ का रैंक भी जारी किया जाएगा। ये भी एक बहुत ही बढ़िया निर्णय लिया गया है सरकार के द्वारा। इसके बाद साक्षात्कार या व्यक्तित्व परीक्षण अब डेढ़ सौ अंक का नहीं बल्कि इसके जगह पर सौ अंक का होगा। देखिए, इंटरव्यू का जो वेटेज है, पहले वो 150 नंबर का इंटरव्यू हुआ करता था cgpsc में, अब 150 का न रहकर सौ नंबर का, मतलब इंटरव्यू का जो महत्व था ना उसको कम कर दिया गया है। बेसिकली ये दिया, देखा गया है, यूजुअली आप देखे होंगे इंटरव्यू वाली जो चीज़ें होती है ना, वहाँ पर लोगों में संशय बहुत ज़्यादा होता है। जितना ज़्यादा नंबर ऑफ वेटेज इंटरव्यू को दिया जाता है, सिलेक्शन में उतना ही ज़्यादा शंका के घेरे में कोई विभाग अभ्यर्थियों की नज़र में रहता है। तो यहाँ पर ना इंटरव्यू का जो वेटेज था उसको कम किया गया है, सौ नंबर का ही सिर्फ किया गया है इंटरव्यू को। अब जो भी योग्य उम्मीदवार है जो मेंस में एक अच्छा नंबर लाते हैं और मेंस में अच्छा लिखकर जो भी नंबर लाते हैं, साक्षात के बेस पर उसका जो वो नंबर है वो कम नहीं होगा या उन रैंकिंग में ज़्यादा नीचे वो नहीं जाएंगे। तो ये कुछ विशेष फैसले आज लिए गए थे आज दो सितंबर दो हज़ार तेईस के डेट में। तो निश्चित ही बहुत ही बढ़िया फैसला है सरकार का। अभी हाल ही में हमको आगे चुनाव देखना है, तो कहीं ना कहीं इन सारे फैसलों का सरकार के ऊपर सकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। आप सबकी इन सभी मुद्दों पर क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। चैनल में अगर न्यू है तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर सकते हैं। इसी तरह के एक और इन्फॉर्मेटिव चीज़ों के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।